नमस्कार साथियों, NANAK CLASSES SHIV SIR YouTube channel पर आपका स्वागत है। तो आज है 4 अक्टूबर 2024 और 4 अक्टूबर 2024 के जितने भी राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और Rajasthan current affairs के हमने जो क्वेश्चन सुबह Current affairs की क्लास के अंदर अपने पढ़ लिए हैं, तो यहाँ पे शाम को 5 बजे इस क्लास, इस चैनल पर आपको रिवीजन क्लास आपको मिलती है, डेली आपको कंटिन्यू क्लास मिलती रहेगी। तो आज अपने चार सितंबर दो, चार अक्टूबर 2024 Current affairs का रिवाइज करने जा रहे हैं, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय और Rajasthan current affairs का रिवीजन क्लास। परखें अपनी तैयारी और करें Current affairs का मौजूद मेरे साथ कंटिन्यू। 5 बजे आपको डेली ये Current affairs की क्लास मिलती रहेगी। सभी साथी एक बार सेशन को लाइक शेयर करेंगे और सभी साथियों को गुड इवनिंग स्टार्ट करें, क्योंकि प्रताप क्लासेस पर आपको डेली Current affairs की मेरी India और World की Current affairs की क्लास आपको मिलती है। पहला प्रश्न आपके सामने देखो, कौन सा देश 2025 में पहली बार खो खो विश्व कप की मेजबानी करेगा? कौन सा देश है 2025 के अंदर पहली बार खो खो चैंपियनशिप की मेजबानी करने जा रहा है? हालांकि अभी तक इसकी कोई तारीख वगैरह है, कोई राज्य वगैरह, अ, की जो है घोषणा नहीं हुई है, बस ओनली देश की चर्चा हुई है भी कौन सा देश 2025 के अंदर खो खो विश्व कप की मेजबानी करेगा, तो वो करेगा अपना देश भारत। कौन सा करेगा? अपना देश भारत है। इसके बाद में स्कॉटलैंड आता है। स्कॉटलैंड की राजधानी है ग्लासगो। क्या है? ग्लासगो। ग्लासगो क्या करेगा? ग्लासगो अब की बार है 23वें राष्ट्रमंडल खेलों की 2026 में 23वें राष्ट्रमंडल खेल होंगे ना, उनकी मेजबानी करेगा। याद रखना साथ साथ में, ठीक है। इसके बाद में जमैका, अभी भारत की यात्रा पर रहे थे जमैका के प्रधानमंत्री, ये भी आपको ध्यान में रखना है। हाल में चर्चा में रही हार्पून एंटी शिप मिसाइल किस देश के द्वारा विकसित की गई? हाल ही में चर्चा में रही हार्पून एंटी शिप मिसाइल किस देश के द्वारा विकसित की गई? तो अभी ताज़ा सीएटी के अंदर इस प्रकार का प्रश्न आ चुका है, तो खास तौर से जो सीएटी 12वीं लेवल का एग्जाम है तो ध्यान रखना भी। अभी सीएटी के अंदर आया था, अ, हाई मोबिलिटी, कौन सा आया था? हाई मोबिलिटी, ये अमेरिका के द्वारा विकसित की गई थी और ये जो अपने जोधपुर के अंदर हुआ था ना तरंग शक्ति अभ्यास, उसके अंदर ये इसका जो है इस्तेमाल किया गया था। और अब आ गई हार्पून एंटी शिप मिसाइल, ये भी किसके द्वारा विकसित है? तो ये भी यूएसए के द्वारा विकसित है। ध्यान रखना कहाँ, किसके द्वारा? अमेरिका के द्वारा।
किस मंत्रालय ने प्रधानमंत्री इलेक्ट्रिक ड्राइव क्रांति में नवाचार वाहन संवर्धन योजना यानी कि पीएम ई ड्राइव का शुभारंभ किया है? तो पीएम ई ड्राइव का शुभारंभ किया है तो वो है किसने? उद्योग, भारी उद्योग मंत्रालय ने। किसने? भारी उद्योग मंत्रालय ने इसका शुरुआत की है। कहाँ से की है? नई दिल्ली से। कहाँ से? नई दिल्ली। नई दिल्ली से शुरुआत की है। कौन सी है? पीएम ई ड्राइव, भारी उद्योग मंत्रालय ने। नीति आयोग द्वारा किस राज्य में महिला उद्यमिता मंच का शुभारंभ किया गया? नीति आयोग बड़ा ही सीईटी के अंदर तो एग्जामिनर के लिए नीति आयोग छा गया था। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष कौन है? नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? इसके अलावा अब तक कितने नीति आयोग के अध्यक्ष रह चुके हैं? बड़े कई बार इस घुमा फिरा के नीति आयोग से संबंधित प्रश्न आए थे। तो किस राज्य में महिला उद्यमिता मंच का शुभारंभ किया? तो ये किया है तेलंगाना के अंदर। कहाँ पर किया है? तेलंगाना में। दो अक्टूबर 2024 को किस देश ने मध्य पूर्व संकट पर चर्चा के लिए जी सेवन सम्मेलन का आयोजन किया है? दो अक्टूबर 2024 को किस देश ने मध्य पूर्व संकट पर चर्चा करने के लिए जी सेवन का आयोजन किया? तो वो है इटली की प्रधानमंत्री। तो इटली के प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने मध्य पूर्व संकट पर चर्चा करने के लिए जी सेवन सम्मेलन का आयोजन किया। किस देश ने संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस का देश में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा दिया? अब देखो इतनी बड़ी हस्ती है ये, संयुक्त राष्ट्र के महासचिव है एंटोनियो गुटेरेस। देखो इनके देश में आने पर प्रतिबंध लगा दिया, ठीक है। तो ये किसने लगा दिया? ये लगा दिया इजराइल ने। इजराइल ने कहा कि अब संयुक्त राष्ट्र के जो महासचिव है ना एंटोनियो गुटेरेस, अब वो हमारे देश में नहीं आ सकते, ठीक है, क्योंकि इन्होंने ये उन्होंने इन्होंने बता दिया अवांछित व्यक्ति। क्या बता दिया? अवांछित व्यक्ति बता दिया इनको। किसने? इजराइल ने, अवांछित व्यक्ति। हाल ही में इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी ने 2024-25 के लिए किसे अध्यक्ष चुना है? इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी ने 2024-25 के लिए किसको अध्यक्ष चुना? तो ये चुना है एम वी श्रेयम्स कुमार को। चुना है एम वी श्रेयम्स कुमार को इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के 2024-25 के लिए अध्यक्ष इनको चुन दिया है। अब चलते हैं Rajasthan current की तरफ। राजस्थान विधानसभा की इतिहास की पहली महिला उप सचिव कौन बनी है? देखो राजस्थान विधानसभा की इतिहास के अंदर पहली महिला उप सचिव बन चुकी है, यानी कि अब तक है इससे पहले पुरुष ही पुरुष बने थे, इससे पहले महिला कोई नहीं बनी थी। पहली बार इसके अंदर उप सचिव महिला बनी है। कौन बनी है वो? इंदिरा शर्मा। कौन बन चुकी है? इंदिरा शर्मा बनी है। इंदिरा शर्मा पहली महिला उप सचिव बन गई। इससे पहले ना आज तक पुरुष ही उप सचिव बने थे, ठीक है। तो उत्तर हो जाएगा इंदिरा शर्मा।
स्कूल शिक्षा विभाग ने अड़सठवीं स्कूल ने खेलकूद प्रतियोगिता में कला उत्सव में स्कूलों के किस कक्षा के विद्यार्थी भाग लेंगे? अब क्वेश्चन को पूरा अच्छे तरीके से पढ़ो। ने पूछा है स्कूल शिक्षा विभाग ने अड़सठवीं स्कूल खेल प्रतियोगिता होगी, उसके अंदर कला उत्सव के अंदर किस कक्षा के जो विद्यार्थी हैं वो भाग लेंगे, ये पूछा है। स्कूल के अंदर किस कक्षा के विद्यार्थी भाग लेंगे, तो ये लेंगे नौवीं से लेकर बारहवीं, यानी कि नौवीं वाले, दसवीं वाले और ग्यारहवीं और बारहवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं वाले इसके अंदर भाग लेंगे। यो और ये राजस्थान जो स्कूल शिक्षा परिषद है ना, उसकी ओर से इसका आयोजन प्रदेश भर के अंदर करवाया जाएगा। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, नौवीं से बारहवीं। उसके बाद में देखो आपके सामने प्रश्न, एक से पंद्रह अक्टूबर 2024 तक महिलाओं की सुरक्षा के लिए जयपुर पुलिस कमिश्नरेट ने किस अभियान की शुरुआत की है? एक से पंद्रह अक्टूबर 2024 तक महिलाओं की सुरक्षा के लिए जयपुर पुलिस कमिश्नरेट ने किस अभियान की शुरुआत की? तो ये की है ऑपरेशन गरिमा। क्या है? ऑपरेशन गरिमा। अब देखो ऑप्शन में देखो ये कब तक चलेगा, एक से लेकर पंद्रह अक्टूबर तक चलेगा। अब इसके अलावा ऑप्शन में देखो ऑपरेशन सवेरा मैंने बताया था, ऑपरेशन सवेरा किसके लिए है? तो ये है जोधपुर पुलिस रेंज ने चलाया था। किसने? जोधपुर पुलिस रेंज ने चलाया था नशे के खिलाफ। इसके अलावा ऑपरेशन मानस, ऑपरेशन मानस ये हनुमानगढ़ में, ये हनुमानगढ़ में चलाया गया था, ठीक है। इसके अलावा ऑपरेशन सीमा, ऑपरेशन सीमा कहाँ चलाया गया? गंगानगर में नशे के खिलाफ, ठीक है, गंगानगर में नशे के खिलाफ। और ऑपरेशन गरिमा ये महिलाओं की सुरक्षा के लिए जयपुर पुलिस ने चलाया है। चार से पाँच अक्टूबर 2024 को आभानेरी महोत्सव का आयोजन किस जिले में किया जा रहा है? चार से पाँच अक्टूबर 2024 को आभानेरी महोत्सव का आयोजन किस जिले में किया जा रहा है? आभानेरी आपको पता है दौसा के अंदर है। कहाँ पर है? चार से लेकर पाँच अक्टूबर के बीच में किया जा रहा है। बस अच्छे तरीके से पढ़ना है, ठीक है। और जो पर्यटन विभाग है ना, भारतीय पुरातात्विक संरक्षण जिला प्रशासन है, उसके द्वारा चार से पाँच अक्टूबर तक आभानेरी महोत्सव मनाया जा रहा है। सत्रह सितंबर से दो अक्टूबर तक चले स्वच्छता ही सेवा पखवाड़े अभियान में किस जिले को प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया? अब देखो ये उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने इसकी शुरुआत की थी ना राजस्थान के झुंझुनू जिले से कि स्वच्छता ही पखवाड़ा सेवा अभियान की, ठीक है। तो इसके अंदर हनुमानगढ़ जिले को प्रथम स्थान मिला है, को मिला है हनुमानगढ़ जिले को इसके अंदर प्रथम स्थान है मिला है। बड़े गजब के प्रश्न है। और हनुमानगढ़ की जो जिले की अतिरिक्त जो जिला कलेक्टर है ना, कौन है? तो वह है श्री उमेदी लाल मीणा। उन्होंने प्रशस्ति पत्र प्राप्त किया है। अतिरिक्त है जिला कलेक्टर है हनुमानगढ़ की, अतिरिक्त।
अतिरिक्त जिला कलेक्टर है उमेदी लाल मीना, उन्होंने इस प्रशस्ति पत्र को प्राप्त किया है। सत्रह सितंबर से दो अक्टूबर तक चले स्वच्छता ही सेवा पखवाड़े में किस नगर परिषद को राज्य में प्रथम स्थान मिला? अब देखो जिले की बात आई तो जिला कौन सा हो गया? हनुमानगढ़। अब यहाँ पे आ गया नगर परिषद, तो, तो किस नगर परिषद को मिला? तो ये मिला है, ध्यान रखना, चित्तौड़गढ़ नगर परिषद ने राज्य में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। ऐसा है चित्तौड़गढ़। अब कंफ्यूज मत होना भाई, सीधी जिले की बात आए तो हनुमानगढ़ हो जाएगा, नगर परिषद की बात आए तो स्वच्छता ही सेवा पखवाड़े में जो किसको मिला, जो चित्तौड़गढ़ का नगर परिषद है उसको राज्य में प्रथम स्थान है मिला है। ठीक है, तो ये इसकी शुरुआत झुंझुनू जिले से की थी उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने। हाल ही में अतुल्य अलवर अभियान व पोर्टल लोगो किसके द्वारा लॉन्च किया गया? अतुल्य अलवर अभियान व पोर्टल का लोगो किसके द्वारा लॉन्च किया गया? गोविंद सिंह डोटासरा, संजय शर्मा, के के बिश्नोई या सुधांश पंत। ये किसके द्वारा किया गया भी? अतुल्य अलवर अभियान व पोर्टल की शुरुआत है तो ये की थी वन और पर्यावरण जो राज्य मंत्री ना संजय शर्मा। कौन है? तो अपने है ना वन और पर्यावरण राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार के संजय शर्मा ने दो अक्टूबर 2024 को अतुल्य अलवर अभियान और पोर्टल लोगों की, ठीक है, इसका मतलब है कि जो अलवर जिला प्रशासन है उसके अंदर शहर की जो साफ सफाई व्यवस्था है उसको सुचारू रूप से चलने के लिए इस पोर्टल की शुरुआत की। ये थी आज की अपनी क्लास अच्छे तरीके से, बस आपको 10-12 मिनट की ये डेली आपको शाम को 5 बजे क्लास है मिलती रहेगी। बाकी प्रताप क्लासेज ऐप के अंदर सीएटी वगैरह है, पशु परिचर की ओनली स्पेशल करंट की टेस्ट चल रही है पचास रुपये के अंदर है और पचास प्रतिशत का ऑफ चल रहा है इसके अंदर, अभी भी पचास प्रतिशत का ऑफ है, अभी भी इसके अंदर फ़ायदा उठा सकते हो। और आर एस प्री एग्जाम के लिए अलग से India World की करंट की टेस्ट सीरीज है, मैं दावे के साथ कह रहा हूँ आपका India World का करंट का अफेयर्स यहाँ से बाहर जाएगा नहीं। और ये अपनी चल रही है वार्षिक करंट, डेली क्लास का test, weekly test, monthly test और मंथली पीडीएफ कल अपलोड होगी इसके अंदर भी, मंथली पीडीएफ कल अपलोड होगी और टेस्ट भी मंथली सितंबर महीने का अपलोड हो चुका है इसके अंदर। ठीक है, तो ये वार्षिक करंट अफेयर्स की टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो। इस चैनल पर आपको डेली India और World Rajasthan current affairs का रिवाइज को मिलता रहेगा। तो सभी साथी एक बार वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक शेयर करेंगे। मिलते हैं सुबह अपनी करंट अफेयर्स की क्लास, डेली आपको सात बजे क्लास मिलती है। धन्यवाद। जय हिंद, जय राजस्थान।